दोस्तों, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये मैं आज क्या बना रही हूँ, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि तरबूज के छिलके की बास्केट हम कैसे बना सकते हैं और साथ ही हम बनाएंगे watermelon का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बॉडी को हाइड्रेट रखने वाला watermelon juice, जिसके लिए यहाँ पर मैंने आधा watermelon ले लिया है और इसको हमें इस मिक्सी के जार में निकाल लेना है। तो हम करछी की सहायता से इसे निकाल लेते हैं। इसके लिए हमें इसके बीज भी अलग करने की ज़रूरत नहीं है, watermelon आसानी से निकल जाता है। और देखिए बास्केट के लिए ये छिलका भी तैयार हो गया है। तो चलिए इसको साइड रख देते हैं और पहले watermelon juice तैयार कर लेते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे सबसे पहले आधा चम्मच काला नमक। काला नमक watermelon juice में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और अब मैं यहाँ पर एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ। चीनी देखिए बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चीनी स्किप करना चाहते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे खूब सारा पुदीना। तो ये देखिए फ्रेश mint है, इसका फ्लेवर तरबूज के जूस में बहुत अच्छा लगता है। इसको हमें पल्स मोड पे पीस लेना है। पल्स मोड पे जब आप इसे पीसेंगे ना तो इसके बीज भी नहीं पीसेंगे। और उसके बाद हम इसको एक बार छान लेंगे क्योंकि इसमें बीज है। देखिए छान लिया है और जूस तैयार हो गया है। तो चलिए इसको साइड रख देते हैं और अब watermelon के छिलके की बास्केट तैयार कर लेते हैं। तो हम छिलके को जिगजैग शेप में कट करेंगे और देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। लग रहा है ना अच्छा? चलिए मैं पूरा कवर इसको इसी तरीके से कट कर लेती हूँ। और मैंने इसके हैंडल को टूथपिक की सहायता से जोड़ दिया है। अभी देखिए ये बिल्कुल हिल रहा है, तो हम इसका स्टैंड बनाएंगे। देखिए एक राउंड पीस ले लिया है और तरबूज की बास्केट बनकर तैयार हो गई है। चलिए इसमें जूस सर्व कर लेते हैं। और देखिए मिनटों में ये जूस बनकर तैयार हो गया है। इसे गार्निश कर लिया है पुदीने की पत्ती के साथ और लग रहा है ना कितना टेस्टी, देखने में भी ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप इस तरीके से इस जूस की बास्केट को अपनी किटी पार्टी वगैरह में भी रख सकती हैं। देखिए देखने में तो सुंदर लग ही रहा है और tarbooj ka juice तो वैसे भी बहुत अच्छा होता है, तो आप इस तरबूज के जूस को ज़रूर बनाइएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.